YouTube channel, आप हम यहाँ पर कीमे के रोल्स बनानी जा रहे हैं, यह खाने में बहुत ही ज़़ादे दिलीशियस लगते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं, रमजान में आप इसको बना सकते हैं, इहूं फनाक्स के लिए भी बना सकते हो, तो चलिए हम इसकी रेसिपी शुरू करते हैं हमने देड चुन मेंदा लिया है, ईसमें नमक आड़ कर देगे, नमक को अच्छे से mix कर देगे, नमक को अच्छे से mix कर देगे, ऊबाद को हमारी रोल से हो भूऩ थस्ता बनेंगे, आटा कुछ इस तरीके-से हो गया है, यह देख सकते तो अब हम थोड़ा-ठोडा करके आ यहां पर आटा हमने गुल लिया है इसमें मुझे थोड़ा हाफ का पानी लगा है गुलने के लिए अब थोड़ा विसको रखना है अब उसमें एक टेबल स्कून एक टेबल स्कून आदरक लसन का पेस्ट आइड कर देंगे हाफ टेबल स्पून हम उचमें हर मिल्स आड कर देंगे, फेस्ट ने ज़िए, वन टी स्पून गरम मसाला आड कर देंगे, थोड़ी सी हल्दी आड कर देंगे, अब हम इसमें मटन आइड कर देंगे केजी मटन है और मशीन में ग्रैंट किया हुआ है अब आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली सॉल्ट आइड कर दीजिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ढखकर हमें जब तक ये कुपनी हो जाता तब तक हम लोगों को इसको कोक करना है मैंने फ्लेम को यहां पे लो फ्लेम में रखा है तो आगर आप चाते तो आप इसको कुकर में भी जो है कीमे को गला सकते हूं कीवा जो अच्छे से पूख हो चुका है अब मैं इसमें आदी कटी भी बारी कटी भी प्यास यह आदी प्यासे बूडाल रही हूँ अब यह जो डो है यह अच्छा सॉफ्ट हो चुका है अब हम इसको सिंप्ली बेल लेंगे यहां पर मैंने गंडा लिया हूँ इसे हम अच्छे से पेट लेंगे अब यहां पर जो एग हम में लिया तो उसको हम हलका से ही कर लेंगे इसके एजस में अच्छे से लगाना ताके वह खुले नुटी अच्छे से बेंगे तो, यहां वहान थे हुआ मेंगे आसब आस लगाने गाइव यह गुआ मैंघाने इसी तरीके से हमने सब बना लिए रोल्स हमारी यहां पर एक लास्ट बच गया था छोटा सा हम इसे 10 मिनिट के लिए रख देते हैं सेट होने के लिए फिर हम फ्राई करेंगे ठीक है इसे हलका गोल्डन ब्राउन होने तक प्राई करनेंगे तो यह हलके से गोल्डन ब्राउन हो गए तो फ्रेंच अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक सब्स्ट्राइब और शेयर जरूर करना कमेंट भी करना थैंक यू सो मच पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू सो मच